Hello friends, welcome to student go. आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं RTO Officer के बारे में। RTO Officer क्या होता है, इसके क्या-क्या काम होते हैं, हम कैसे RTO Officer बन सकते हैं, एक RTO Officer बनने के लिए क्या-क्या योग्यताएं होती है, उसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है और एग्ज़ाम में पासिंग मार्क्स कितना होता है और इसके अलावा एक RTO Officer की सैलरी कितनी होती है। तो RTO Officer से रिलेटेड ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं RTO Officer के बारे में। सबसे पहले हम RTO का पूरा नाम जान लेते हैं। RTO का पूरा नाम है Regional Transport Officer. RTO को आरटीए भी कहा जाता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों सेम चीज़ है, RTO या फिर आरटीए। आरटीए का मतलब होता है Regional Transport Authority. RTO एक इंडियन गवर्नमेंट ब्यूरो है जो पूरे भारत में व्हीकल्स के रजिस्ट्रेशन और ड्राइविंग लाइसेंस जारी करता है। तो चलिए जानते हैं हम RTO Officer के काम क्या-क्या होते हैं। RTO Officer का सबसे पहला काम तो ये होता है, आपने देखा ही होगा जब भी हम कोई गाड़ी खरीदते हैं, कोई भी वाहन खरीदते हैं, तो खरीदने के बाद हमें उसके कई सारे डॉक्यूमेंट्स बनवाने पड़ते हैं। एक ही गाड़ी के कई तरह के डॉक्यूमेंट्स बनते हैं, जैसे कि insurance, driving licence, pollution test, vehicle registration etcetera. तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स RTO के द्वारा जांच करने के बाद ही जारी किया जाता है। इसके अलावा व्हीकल्स के डाटाबेस यानी कि वाहनों के डाटाबेस और ड्राइवरों के डाटाबेस को भी रखने का जो काम होता है वो RTO Officer का ही होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं RTO Officer kaise bane. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि RTO Officer में अलग-अलग तरह के पोस्ट होते हैं। तो इसमें तीन तरह के पोस्ट होते हैं। सबसे पहला होता है RTO क्लर्क, दूसरा है RTO असिस्टेंट इंजीनियर और तीसरा होता है RTO judicial servant. RTO B grade का ऑफिसर होता है। एक RTO को अपने एरिया के सभी वाहनों और वाहनों से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स चेक करने का पूरा परमिशन होता है। तो आइए जानते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। एक RTO Officer बनने के लिए आपके पास क्या-क्या शैक्षिक योग्यताएं होनी चाहिए। शैक्षिक योग्यता में सबसे पहले तो यहाँ पर जो डिमांड होती है ये होती है इंडियन सिटीजनशिप की। आपके पास भारतीय नागरिकता होनी चाहिए, तभी आप एक RTO Officer बन सकते हैं। भारतीय नागरिकता होने के साथ साथ क्वालिफिकेशन में यहाँ पर आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है किसी भी स्ट्रीम से, और अगर आप हाई पोस्ट पे जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन पास आउट होना ज़रूरी है। और RTO Officer के जॉब के लिए गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये पोस्ट पे भी डिपेंड करता है कि आप RTO Officer के किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम और जानते हैं इसके एज लिमिट के बारे में। तो इसमें जो मिनिमम एज लिमिट है वो 21 ईयर्स है और मैक्सिमम 30 ईयर्स है। अगर आप 21 से कम हैं तब भी आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो इसलिए इसमें minimum age limit and maximum age limit तय की हुई है।
इसके अलावा जो ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं इन्हें तीन साल का रिलैक्सेशन मिलता है और ex service member SC ST इन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। इसके बाद आते हैं फिजिकली डिसेबिलिटी। जो भी स्टूडेंट्स फिजिकली डिसेबल हैं तो उन्हें टेन इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है, दस साल का। इसका जो सिलेक्शन का प्रोसेस है तो RTO की जो परीक्षा होती है वो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा कराई जाती है, यानी कि राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा कराया जाता है। और इसका सिलेक्शन का प्रोसेस तीन स्टेप में होता है। पहला स्टेप होता है रिटन एग्ज़ाम। रिटन एग्ज़ाम आपको देना होता है। जब आप रिटन एग्ज़ाम दे देंगे उसके बाद ही आप सेकंड स्टेप में बढ़ते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में मैं आपको बता दूं कि रिटन एग्ज़ाम में दो घंटे का ये एग्ज़ाम होता है जिसमें 200 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। 200 क्वेश्चन ये सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं और टोटल 200 मार्क्स के होते हैं। इसमें आपका जो क्वेश्चन होता है ये राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय वर्तमान घटनाक्रम, geography, English language, general science, history of India, आर्थिक और सामाजिक विकास, पर्यावरण और सामाजिक विकास, इन सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है। जब आप फर्स्ट स्टेप क्लियर कर लेते हैं, यानी कि आपका रिटन एग्जाम आप पास कर लेते हैं, फिर आपको सेकंड स्टेप में आना पड़ता है जो कि फिजिकल टेस्ट है। फिर आपका फिजिकल टेस्ट होता है। फिजिकल टेस्ट के लिए आपको फिट एंड हेल्दी होना ज़रूरी है। इसके बाद जब आप फिजिकल टेस्ट में भी क्लियर हो जाते हैं, फर्स्ट सेकंड दोनों टेस्ट क्लियर करने के बाद तीसरा होता है आपका इंटरव्यू। इंटरव्यू क्लियर करने के बाद आपको जॉब मिल जाती है। तो एग्ज़ाम में आपके जो पासिंग मार्क्स होने चाहिए वो कम से कम सिक्सटी परसेंट होने चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और अगर आप एस सी एस टी या फिर ओ बी सी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं फिर आपके पास कम से कम फिफ्टी परसेंट आने ही चाहिए, तभी आप RTO Officer का एग्ज़ाम पास कर पाएंगे। और एक RTO Officer की जो सैलरी होती है वो पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर के पचपन हज़ार तक होती है, यानी कि फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से लेकर के फिफ्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ होती है। इसके साथ साथ आपका ग्रेड पे होता है बयालीस सौ का, फोर्टी टू हंड्रेड का। और ये जो सैलरी है ये स्टेट वाइज डिफरेंट होती है, क्योंकि जो RTO Officer का एग्ज़ाम होता है ये हर एक स्टेट में अलग-अलग होता है। RTO Officer का एग्ज़ाम स्टेट वाइज होता है, हर स्टेट में अपना अपना एग्ज़ाम होता है, तो इसीलिए इसकी सैलरी भी जो है वो स्टेट वाइज अलग-अलग होती है। RTO Officer के लिए कभी डायरेक्ट भर्ती नहीं होती है। यदि आपको एक RTO Officer बनना है तो इसके लिए आपको पहले आईएमवी या फिर एआरटीओ के पोस्ट पर ज्वाइन होना पड़ेगा। इन पोस्ट के लिए आपको पहले अप्लाई करना पड़ेगा। इन पोस्ट का जब आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं, इन पोस्ट पर जब आपकी जॉब लग जाती है, उसके बाद आपका जब प्रमोशन होता है, प्रमोशन होने के बाद आपको RTO Officer बनाया जाता है। तो आईएमवी का पूरा नाम है इंस्पेक्टर ऑफ मोटर व्हीकल्स और एआरटीओ का पूरा नाम है असिस्टेंट Regional Transport Officer. तो अगर आप आईएमवी या फिर एआरटीओ के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और यदि आपको हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएंगे। Thank you so much for watching this video.